जी हाँ नमस्कार। इस वक्त मूंग को लेकर बड़ी लेटेस्ट रिपोर्ट है किसान भाई, हम जानेंगे मूंग के साप्ताहिक तेजी व मंदी के बारे में, यानी साप्ताहिक में मूंग के भाव कैसे रह सकते हैं। लेटेस्ट रिपोर्ट लेकर आए हैं किसान भाई। बीते सप्ताह में मूंग में काफ़ी गिरावट देखने को मिली, जबकि यहाँ बीते सप्ताह बाजार की बात करें तो डिमांड व सप्लाई में तेजी रिपोर्ट में आपको सारी संपूर्ण यहाँ खबर बताने की पूरी कोशिश करेंगे किसान भाई। पिछले सप्ताह सोमवार शुरुआती दीदी बेस्ट मूंग का भाव बहत्तर सौ पचास पर खुला था और शनिवार शाम को इकहत्तर सौ रुपये पर बंद हुआ। और बीते सप्ताह के दौरान कमजोर मांग से मूंग का भाव एक सौ पचास रुपये क्विंटल दर्ज हुआ, यानी गिरावट की ओर दर्ज हुआ। मूंग दाल में कुछ सुस्त पड़ने से बिकवाली दर्ज की गई। हालांकि मूंग का सीमित स्टॉक को देखते हुए अधिक गिरावट की उम्मीद नहीं है। हालांकि मूंग का भाव ज़्यादा गिर नहीं सकता क्योंकि स्टॉक को देखते हुए अधिक गिरावट की उम्मीद नहीं है। कर्नाटक में सरकारी खरीद यहाँ पच्चीस हज़ार टन और महाराष्ट्र में सड़सठ सौ टन, हरियाणा में नौ हज़ार टन। पूरे देश में इस वर्ष मूंग का उत्पादन काफ़ी कमज़ोर रहा और आने वाले दिनों में मूंग के भावों को मजबूती मिल सकती है। मूंग में गिरावट की खरीद की जा सकती है, यानी गिरावट पर खरीद की जा सकती है। मांग में सुधार होने पर भाव है वो मूंग का छिहत्तर सौ व सतहत्तर सौ रुपये देखने को मिल सकता है। यानी दिसंबर के माह में आपको मूंग के भाव किसान भाई एक बार फिर छिहत्तर सौ या सतहत्तर सौ रुपये तक देखने को मिल सकता है, क्योंकि बता दें मूंग में गिरावट पर खरीद की जा सकती है, लेकिन मांग सुधार होने की संभावना बन सकती है। मांग में सुधार होने पर अगर मांग बढ़ेगी तो उस समय भाव है किसान भाई मूंग के भाव छिहत्तर सौ व सतहत्तर सौ रुपये तक देखने को मिल सकता है। अगर कोई नई अपडेट आएगी तो समय समय पर हम आपको समय रहते जानकारी देते रहेंगे किसान भाई। आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर आज ही सब्सक्राइब करें ताकि किसानों से रिलेटेड मंडी भाव की जानकारी टाइम टू टाइम रोजाना देते रहेंगे। धन्यवाद।